हाँ देखिए गणित कक्षा 10 अध्याय 12 प्रश्नावली 12.3 शुरू कर रहे हैं। इसका पहला सवाल है, आकृति में ये आकृति बनी हुई आएगी, ठीक है, और इसमें ये कह रहे हैं कि आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। छायांकित भाग ये हो गया, ये जो छायांकित भाग है ऐसे इस तरह से ये, ठीक है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। यदि पी क्यू बराबर चौबीस दिया है, देखो ये जो पी क्यू है ये चौबीस दिया है, चौबीस सेंटीमीटर, और पी आर जो है ये पी आर ये सात सात सेंटीमीटर दिया है, ठीक है। तो अब ओ वृत्त का केंद्र है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमें छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो इसके लिए आधे वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कर लो। देखो बहुत आसान है, आधे वृत्त का क्षेत्रफल, पूरे वृत्त का जो क्षेत्रफल है पाई आर स्क्वायर, उसमें दो का भाग दे दो तो ये आधे वृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा। उसमें से इस त्रिभुज का घटा दो, देखो आर पी क्यू, ये जो त्रिभुज है ना आर पी क्यू, इसका क्षेत्रफल घटा दो तो ये छायांकित का ही बचेगा। तो काफी आसान है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, लेकिन यहाँ पे आधे वृत्त के क्षेत्रफल के लिए आर तो पता होनी चाहिए, पाई आर स्क्वायर होता है ना वृत्त का क्षेत्रफल, तो आर पता करने के लिए ये साइड पता होनी चाहिए आर क्यू. तो पहले इस त्रिभुज में, अब देखो यहाँ पे हम जानते हैं कि, देखो यहाँ लिख देता हूँ मैं हल, यहाँ लिखेंगे हम जानते हैं कि अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है, अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है, अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है। यानी कि ये हुआ, ये जो है ये आधा वृत्त है, इस पे ये कोण बनना है, तो ये जो कोण है ये नब्बे डिग्री का होगा। समकोण का मतलब राइट एंगल नब्बे डिग्री का, ठीक है। तो इसके अब देखो यहाँ पे अब हम लिखेंगे अतः, अतः त्रिभुज आर पी क्यू में, आर पी क्यू त्रिभुज में, इस त्रिभुज में, ये समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लग जाएगी, तो लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय देखिए क्या होती है, देखो पाइथागोरस प्रमेय होती है कर्ण का वर्ग, कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग, ठीक है ना। तो कर्ण, ये कर्ण ये हो गई, इसके 90 डिग्री जो एंगल बनता है उसके ठीक सामने वाली जो भुजा होती है वो होती है कर्ण, हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ से ये कर्ण हो गया क्या, आर क्यू, आर क्यू जो हो गया वो कर्ण हो गया, और आधार, आधार आप इसको मान लो, ठीक है, या इसको भी मान सकते हैं अभी। तो यहाँ पे आधार कितना हो गया सात, सात का वर्ग, ये भी वर्ग होगा यहाँ पे, ठीक है, प्लस लंब, लंब कितना ये चौबीस, ठीक है, ये आधार, ये लंब और ये कर्ण, तो ये चौबीस का वर्ग। तो आर क्यू का स्क्वायर बराबर सात सात उनचास और चौबीस का गुणा चौबीस में कर लो, दो चौको आठ, दो दूनी चार, छः, आठ आठ सोलह, एक सत्रह के साथ पाँच, ये आ गया पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है, गुणा कर लिया आपने। अब आर क्यू आर क्यू का स्क्वायर बराबर इन दोनों को जोड़ लो, नौ छः पंद्रह की पाँच, एक हासिल आई, आठ चार बारह की दो, फिर एक हासिल आई, छः सौ पच्चीस। तो आर क्यू बराबर अंडर रूट, देखो यहाँ से वर्ग हटाएँगे तो यहाँ पे अंडर रूट आ जाता है, ठीक है, छः सौ पच्चीस। तो आर क्यू बराबर छः सौ पच्चीस का वर्गमूल होता है पच्चीस, क्योंकि पच्चीस गुणा पच्चीस छः सौ पच्चीस होता है। <clears throat> तो देखिए आर क्यू तो ये आ गया, सेंटीमीटर लिख देते हैं हम यहाँ। अब ये हमें आर क्यू पता चल गया, ये कितना है पूरा पच्चीस, तो इसका आधा कितना होगा, यहाँ से यहाँ से आधा होगा पच्चीस बटे दो, ये भी पच्चीस बटे दो, क्योंकि ये पू, ये पूरी साइड जो है आर क्यू वो पच्चीस है, तो आधा होगा पच्चीस बटे दो। तो अब यहाँ से हम लिखेंगे अतः, अतः हम देखेंगे आर बराबर कितना आ जाएगा, आर त्रिज्या तो यही आएगी पच्चीस बटे दो सेंटीमीटर, ठीक है। अब हम जो है इसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे <clears throat> आधे वृत्त का। अतः अर्ध वृत्त का क्षेत्रफल, देखो आधे वृत्त का जो क्षेत्रफल आएगा वो पाई आर स्क्वायर तो वृत्त का होता ही, उसमें दो का भाग दे दो, ठीक है, दो का भाग दे देंगे तो आधे वृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा। पाई का मान यहाँ पे दिया हुआ है, हमें नहीं दिया हुआ है, तो पाई का मान बाईस बटे सात रखेंगे, तो बाईस बटे सात यहाँ नीचे आ जाएगा, गुणा इस दो के साथ में सात आ गया, बाईस बटे सात जो किया था वो सात यहाँ आ गया, ठीक है, गुणा आर, आर का मान कितना है पच्चीस बटे, एक काम करते हैं इसको ऐसे नहीं, इसको वन अपॉइंट टू का अलग लिख लो आधा करने के लिए, वन अपॉइंट टू। अब ठीक है, अब देखो बाईस बटे सात, ठीक है, आर का मान कितना है पच्चीस बटे दो, तो इसको भी दो बार लिखना पड़ेगा हमें, क्योंकि आर स्क्वायर है तो पच्चीस बटे दो दो बार लिखेंगे। अब दो से इसको देखो यहाँ पे दो, ग्यारह दूनी बाईस, ये कट गया, सात से तो कुछ नहीं कट रही संख्या, तो ग्यारह गुणा पच्चीस का गुणा पच्चीस में करेंगे तो छः सौ पच्चीस आएगा, बटे दो दूनी चार और चार सत्ते अट्ठाईस, ठीक है। अब इन दोनों का गुणा करो, ग्यारह पंचे पचपन की पाँच, पाँच हासिल आई, ग्यारह दूनी बाईस और पाँच सत्ताईस के साथ दो हासिल आई, ग्यारह छिंग छियासठ सड़सठ अड़सठ, ठीक है, बटे अट्ठाईस सेंटीमीटर का स्क्वायर। आंसर शीट में इतना ही आंसर दिया है, इसको भाग नहीं दिया अट्ठाईस का, ठीक है ना। तो ये अभी एक मिनट, ये थोड़ी सी गलती हो गई यहाँ, ये तो इसका अर्धवृत्त का क्षेत्रफल आया है, एक मिनट और सुनिए, देखिए ये तो इसका क्षेत्रफल आया है, मैंने इसको आंसर कह दिया, ये आंसर नहीं है, ये आया है अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है। अब हमें करना क्या है, अभी तो काफ़ी इसमें वर्क करना पड़ेगा। अब इस पूरे में से जैसा मैंने पहले बताया था, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाना है, तो हम क्या करेंगे, अब लिखेंगे छायांकित, अतः छायांकित भाग का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल जो होगा वो इस पूरे अर्धवृत्त के क्षेत्रफल में से ये त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देंगे तो हम सीधे सीधे यहाँ लिख दें। देखो इसका क्षेत्रफल कितना, छः आठ सात पाँच बटे अट्ठाईस माइनस इसमें से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाएंगे। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना पड़ेगा, तो देखो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कर लेते हैं हम यहाँ पे। देखो यहाँ लिख देता हूँ मैं त्रिभुज के क्षेत्रफल के लिए। देखो त्रिभुज कैसा समकोण त्रिभुज है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल त्रिभुज त्रिभुज R P Q, R P Q का क्षेत्रफल, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, ये वाला सूत्र लग जाएगा। आधार है सात और ऊंचाई कितनी है चौबीस, ठीक है। ये तो दो से इसको काट दो, बारह दूनी चौबीस, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी सेंटीमीटर का वर्ग, तो ये आ जाएगा इसका क्षेत्रफल, किसका, त्रिभुज का क्षेत्रफल आ गया ये, ठीक है। तो इसमें चौरासी, ये चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर आया, चौरासी यहाँ पे माइनस कर दो इसमें से। अब इसके नीचे एक मान लेंगे, अब इसका गुणा इसमें और इसका इसमें, तो कितना आएगा छः आठ सात पाँच माइनस अट्ठाईस का गुणा चौरासी में कर दो, तो अट्ठाईस गुणा चौरासी लिख लेते हैं पहले हम। हाँ देखिए यहाँ मैंने क्या किया, इन दोनों का गुणा किया, ये गुणा किया मैंने तो कितना आया तेईस बावन, तो यहाँ लिख दिया। देखो इसका गुणा इसमें किया ये आ गया, अट्ठाईस का चौरासी में गुणा करेंगे ये आ गया, ये गुणा करके देखा मैंने। और उसके बाद अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, इसमें से इसको घटा दो, घटा दिया पैंतालीस तेईस आ गया, ठीक है, बटे अट्ठाईस। तो आंसर शीट में इतना ही आंसर दिया है, ये आंसर आ गया आपका, ठीक है। और यहाँ पे ये प्लस लिखना मैं भूल गया था, यहाँ पे ये प्लस आप लिख लेना, बस कंप्लीट हो गया क्वेश्चन।